नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि Himachal Pradesh की जो जेसीसी की बैठक आज जो है वो ख़त्म हुई है, जिसमें कर्मचारियों को जो है बड़े तोहफे दिए गए हैं। क्या न्यूज़ आई है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि जेसीसी बैठक में हिमाचल के पेंशनरों के लिए बड़ी घोषणा, मेडिकल बिल के साथ पेंशन वृद्धि भी मिलेगी। तो मुख्य सचिव आर डी धीमान की अध्यक्षता में हो रही जेसीसी बैठक में पेंशनरों के करीब एक सौ सतारह प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। बैठक में सीएम जयराम ठाकुर ने पेंशनरों के लिए बड़ी घोषणा की है। तो Himachal Pradesh के जो है पेंशनरों की पहली संयुक्त सलाहकार समिति जेसीसी की बैठक में बुधवार को सीएम जयराम ठाकुर ने बड़ा ऐलान किया है। मुख्य सचिव आर डी धीमान की अध्यक्षता में हो रही जेसीसी बैठक में पेंशनरों के करीब जो है एक सौ सतारह प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि पेंशनरों के मेडिकल बिल भुगतान के लिए जो है पच्चीस करोड़ रुपए दिए जाएंगे। पेंशनरों को जो है सरकार से पहचान पत्र जारी होंगे। पैंसठ, सत्तर, पचहत्तर साल में पेंशन वृद्धि क्रमशः पाँच, दस, पंद्रह फीसदी मिलेगी। प्रदेश के पेंशनरों को पंजाब की तर्ज पर ही वित्तीय लाभ देने की मांग करते प्रमुखता से करते थे। बैठक में हिमाचल पेंशनर कल्याण संघ के अध्यक्ष आत्माराम शर्मा समेत अन्य पदाधिकारी भी मौजूद रहे। पंचायत चौकीदार के मानदेय में सम्मानजनक वृद्धि की सीएम। तो मुख्य जय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि राज्य सरकार ने अपने कार्यकाल में पंचायत चौकीदारों के मानदेय में सम्मानजनक जो है वृद्धि की है। सीएम जयराम ठाकुर ने कहा कि सरकार की योजनाओं और कार्यक्रमों के सफल क्रियान्वयन में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को संशोधित वेतनमान का भी लाभ जो है दिया गया है। मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथ मजबूत करने और सरकार के मिशन रिपीट लक्ष्य को हासिल करने में सहयोग देने का जो है आग्रह किया। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक Himachal Pradesh की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।